BA BSc online admission 2023 और 2024 में यहाँ पर जो ऑनलाइन अलॉटमेंट हो चुका है, उन लोग को अलॉटमेंट यहाँ पर कैसे प्रिंट करना है और यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर ऑनलाइन अलॉटमेंट को फीस सबमिशन कैसे होनी है, संपूर्ण जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आपके अपने चैनल digital suchna YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं epravesh की साइट पर आ जाएंगे हम। यहाँ पर अलॉटमेंट जो दिख रहा है एडमिशन, आपको इस पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको जो ऑनलाइन एडमिशन हो चुके हैं, जिसको कॉलेज मिल चुका है, वो यहाँ पर ऑनलाइन अलॉटमेंट एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एडमिशन फ़ीस सबमिट करेंगे। तो यहाँ पर हम अलॉटमेंट हो चुका है तो हम यहाँ पर जो रेफरेंस कोड है वो यहाँ पर डालेंगे, हमारी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ पर जो हमने पासवर्ड जनरेट किया है वो डालेंगे। उसके बाद जो कैप्चर दिया रहेगा वो हम कैप्चर डालेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा नाम पूरी डिटेल आ चुकी है। यहाँ पर किस तरह से हमारा फ़ोटो, सिग्नेचर, हमारा नाम, हमारी डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर अब हम जो बीए के लिए हम आवेदन करेंगे वो यहाँ पर हम सब्जेक्ट चुनेंगे। सबसे पहले हमें सब्जेक्ट चुनना होगा, तो हम किस सब्जेक्ट से हम यहाँ पर बीए करेंगे, तो ये सारे सब्जेक्ट हैं। इन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ये हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा। अब उसके बाद जो मेजर सब्जेक्ट है वो आना है, जिसे हम इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो माइनर सब्जेक्ट है वो सेकंड सब्जेक्ट में हम सेलेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर हम हिंदी हिस्ट्री सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो ओपन एग्जीक्यूटिव सब्जेक्ट है वो यहाँ पॉलिटिक्स साइंस कर लेते हैं। और वोकेशन यहाँ पर सब्जेक्ट यहाँ पर आपको एम्प्लॉयमेंट में यहाँ पर पर्सनालिटी के लिए कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसको इंटर्नशिप के लिए सेलेक्ट कर लेना है। अब उसके बाद आपको यहाँ पर यदि आपके पास कोविड के यहाँ पर दोनों डोज लग चुके हैं, यहाँ पर इसको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद अब आपको योजना का यदि आपके पास संबल कार्ड है तो आप यहाँ पर संबल कार्ड बनवा लेंगे। बनवा लेंगे के बाद आपके पास फीस और भी कम हो जाएगी। उसके बाद यहाँ हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इसको ओके कर लेना है। यदि आपके पास संबल कार्ड हो नहीं हो तो आप यहाँ पर नो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। नो सेलेक्ट कर लेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इतनी यहाँ पर हमारे 340 यहाँ पर फीस लगने वाली है। अब आप हम इसको बता देते हैं, यहाँ पर पहले को ही ऑप्शन करना है, यहाँ पर अपग्रेड वाले पे नहीं करना। यदि आप अपग्रेड वाले करेंगे तो आप पर यहाँ पर सेकंड जो काउंसलिंग होने वाली है, जो राउंड चलेगा आपको उसमें होना है। तो यहाँ पर आपको प्रोसीड टू फीस पेमेंट पे आपको कर लेना है। यहाँ पर इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, आपको यहाँ पर अपग्रेड नहीं करना है। यदि आपको कॉलेज मिल चुका है तो यहाँ पर आपको फर्स्ट ही ऑप्शन कर लेना है। तो जो हमारी पेमेंट कटने वाली है, हम यहाँ पर प्रोसीड टू पेमेंट पे आपको ओके कर लेंगे। तो हम यहाँ पर अपनी पेमेंट एडमिट हो चुके हैं। अब ये आप देख सकते हैं हमें अपना कॉलेज मिल चुका है। हमारे अपने कॉलेज की जो ब्रांच थी वो ब्रांच भी मिल चुकी है कि हमने कौन से ब्रांच से अपना सेलेक्ट किया हुआ है। या हमारे आप सब्जेक्ट देख सकते हैं, इसको हम यहाँ पर प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट करने के बाद हम इसको सेव भी कर सकते हैं। हमें इसको सेव भी कर लेना है।
ताकि हम इसको सेव कर पाएँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हमने इसको सेव कर लिया है। हम यहाँ पर अब एडमिटेड हो चुके हैं। अब इस स्लिप को यहाँ पर कॉलेज में यहाँ पर सबमिट होनी है, तभी आप यहाँ पर एडमिटेड कहलाएंगे। और यहाँ पर आपको ऑनलाइन ही कॉलेज मिलता है। यहाँ पर बीए में कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, किस तरह से यहाँ पर चॉइस फिलिंग करेंगे, संपूर्ण बारे में हमने वीडियो बना रखी है। उनकी लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप डायरेक्ट यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे आप यहाँ पर चॉइस फिलिंग करेंगे, कैसे आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे और किस तरह से यहाँ पर एडमिशन होने वाला है। यदि आप त्रुटि पाई गई है तो आप किस तरह से आपको उसको यहाँ पर रिजॉल्व कर लेना है, क्योंकि वो हेल्पलाइन सेंटर ही होना है। और आपको फॉर्म भरने के उपरांत जब आपको यहाँ पर प्रॉपर शो कर लेना है, देख लेना है, तभी आप यहाँ पर फॉर्म सबमिट करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पीजी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, एलएलबी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अंडर ग्रेजुएशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जब आप फीस सबमिट कर लेंगे तो यहाँ पर आप अपनी जो एडमिशन फ़ीस सबमिशन है आप उसको रिसिप्ट भी आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर ओके करके आपको रिसिप्ट निकाल लेना है, तभी आप यहाँ पर निकाल पाएंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नया है तो आपके अपने चैनल digital suchna YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करना है। ऐसा इन्फॉर्मेशन वीडियो हम आपके पास लाते रहेंगे। Thank you so much.